Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपसे शेयर करूंगा अपना मिर्ची का ये पौधा। ये जो आप पौधा देख रहे हैं, ये मैंने बाज़ार से सिर्फ दो रुपए में ख़रीदा था। जो छोटे छोटे पौध, जिसे पनीरी भी कहते हैं, वैसे ही मैंने इसे दो रुपए में छोटा सा एक पौधा लिया था। और अब आप देख सकते हैं ये एक इसने पौधे का रूप ले लिया है और इसमें फ्रूटिंग भी चालू हो गई है। देखिए, पूरा पेड़ मिर्च से भर चुका है। चारों तरफ से हर एक ब्रांच पे इसमें मिर्ची लगी हुई है। देखिए कितनी अच्छी फ्रूटिंग हो रही है इसमें, सिर्फ दो रुपए के पौधे में। और ये जो पौधा है, ये मैंने एक प्लास्टिक का वेस्ट कंटेनर था मेरे पास, उसमें मैंने इसमें लगाया हुआ है। ये देखिए। और इसकी जो मिट्टी है, कोई इसकी मैंने स्पेशल मिट्टी नहीं बनाई, कोई मैंने इसमें गोबर खाद नहीं डाली, कोई केमिकल fertilizer नहीं डाला, तो इसमें इतनी अच्छी फ्रूटिंग हुई कैसे? तो जो मैंने इसमें fertilizer डाला है वो सिर्फ़ और सिर्फ मैंने अपना किचन वेस्ट ही डाला है इसमें। जो हमारे फलों के छिलके होते हैं, सब्जियों के छिलके होते हैं, उन्हें मैंने एक बाल्टी में भरकर और उसमें पानी डाल के रख दिया। दो चार दिन बाद मैंने उस पानी को एक तकरीबन दस लीटर की बाल्टी में उस पानी को भर के वही मैंने इसमें डाला है। पंद्रह पंद्रह दिन बाद मैंने ऐसे ही इसमें डाला है, तो मुझे इतनी अच्छी फ्रूटिंग मिली है। और वो जो वाटर है कंपोस्ट का, किचन वेस्ट वाटर, जो सब्जियों और फ्रूट के छिलके हैं, वो आप अपने नॉर्मल प्लांट्स में भी डाल सकते हैं, उसका कोई नुकसान नहीं होगा। तो यही इस किचन वेस्ट का रिज़ल्ट है। और ये जो प्लांट देख रहे हैं, ये मैंने सीड से ग्रो किया है। ये प्लांट मेरा बिल्कुल फ्री में तैयार हुआ है। जो हमारे घर में सूखी लाल मिर्च होती हैं, उसके बीज से मैंने ये प्लांट ग्रो किया है। और इसकी मिर्च पूरी तरह के तरह से लाल हो चुकी हैं और अब ये तोड़ने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। और ये मैंने दो प्लांट इससे तैयार किए थे। फ्रेंड्स, आपने एक बात का ध्यान रखना है, अगर आपने इन मिर्चों को सुखाना है, सूखी हुई लाल मिर्च तैयार करनी है, तो आप इसे पेड़ पर ही लाल होने दें। अगर आप हरी मिर्च को तोड़ के सुखाएंगे तो वो आपकी ख़राब हो जाएगी, वो सफ़ेद हो जाएगी, ऐसी लाल नहीं होगी। अगर आपने सूखी लाल मिर्च बनानी है तो आप इसे पेड़ पर ही लाल होने दें और जब ये लाल हो जाए तब आप इसे तोड़ के धूप में सुखा सकते हैं। तो बिल्कुल आपकी जैसे बाज़ार में सूखी लाल मिर्च मिलती है साबुत साबुत, वैसे ही आपको मिलेगी। देखिए इसमें गुच्छों में मिर्च लगी हुई है, हर एक ब्रांच में देखिए, और गुच्छे में मिर्च लगी हुई है।
हर एक गुच्छे में सात से आठ मिर्च लगी हुई है। और ये मैंने एक जो चावल की बोरी होती है उसमें लगाया हुआ है। देखिए हर एक ब्रांच पे भर भर कर मिर्च लगी हुई है। कम से कम एक गुच्छे में सात से आठ और कई कई में तो बारह बारह मिर्च भी लगी हुई हैं। और ये मैंने जो है हमारे गार्डन की जो सूखी पत्तियाँ होती हैं, जो भी सूखे हुए पत्ते, टहनियाँ होती हैं, वो मैंने इसमें डाल दी हैं। इस इस ये जो प्रोसेस है इसे मल्चिंग कहते हैं। इसमें मैंने ऐसे किया है ताकि जो इसकी रूट्स को ज़्यादा धूप ना लगे और पौधा जो हमारा सूखे ना और इसमें मॉइस्चर बना रहे। देखिए कितना अच्छा कलर लग रहा है ये। बिल्कुल फ्री में मेरा ये प्लांट तैयार हुआ है। और ऑर्गेनिक, इसमें भी मैंने किचन वेस्ट खाद ही डाली है, ऑर्गेनिक fertilizer डाला है। चलिए फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends.